नेटफ्लिक्स भैया ने एक पूरा शो बना के मार्केट में रिलीज़ कर दिया है। नाम है बॉम्बे बेगम्स और स्टार कास्ट भी काफ़ी लंबी चौड़ी है। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, शो है किस बारे में? मुंबई शहर द सिटी ऑफ़ ड्रीम्स. इसमें छुपकर रहते हैं कुछ शैतान दिमाग इंसान। बस इनमें से पाँच की शैतानियों को लाइव स्क्रीन पर उतारने की कोशिश की गई है। शैतान नंबर वन, आयशा, जो छोटे शहर से बड़े शहर किस्मत बदलने आई हैं। मैडम के सपने बुर्ज खलीफा से भी लंबे हैं, लेकिन प्लान्स चीटी के पैरों से भी हाफ़ साइज़ के। शैतान number two, Lily the dancer, जो पेट की भूख के लिए शरीर ज़रूर बेचती हैं, लेकिन बेटे को मुंबई का मुकेश अंबानी बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। शैतान नंबर तीन, फातिमा, जिनके लिए करियर इज़ लाइफ. घोड़े की रेस देखी है, आँखों के दोनों तरफ़ बंद, सिर्फ़ सीधा भागता है। ये मैडम भी फैमिली को साइड करके कंपनी में नंबर वन बनने की रेस में भाग रही हैं। शैतान नंबर चार, छोटी सी प्यारी सी शाय, जो कहने के लिए तो स्कूल स्टूडेंट है, लेकिन दिल और दिमाग के बीच में फंसकर बच्ची ने सिर्फ़ तेरह साल में दुनियादारी नाम के सब्जेक्ट में पीएचडी हासिल कर ली है। और लास्ट में इन सबके ऊपर बैठी हुई शैतान नंबर पाँच, द क्वीन ऑफ़ बॉम्बे, जिनके नाम में ही रानी है। मुंबई का सबसे बड़ा बैंक इनके पॉकेट में रहता है। लेकिन ये खुद अपनी लाइफ का रिमोट कंट्रोल पब्लिक के हाथों में जाने से बचाने के लिए सर्वाइवल की लड़ाई लड़ रही हैं। अब ये पाँचों आपस में कैसे कनेक्टेड हैं, दोस्त हैं या दुश्मन, एक दूसरे की लाइफ को नर्क बनाएँगी या हेवन, ये सब आपको खुद ढूंढना पड़ेगा। नेटफ्लिक्स भैया ने सारे आंसर लॉकर में छुपा के रख दिए हैं। सीधा पॉइंट पे आती हूँ, शो देखना है या फिर नहीं। आंसर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। दो टाइप की ऑडियंस होती है। पहली वो जो फ़िल्म देखे बिना ही अपना रिव्यू सुना देती है। दूसरी वो जिनको खट्टा मीठा काफ़ी पसंद है, मतलब एक्सपेरिमेंट करने का शौक है, रोज कुछ नया दिखा दो। ये वाला शो दूसरी कैटेगरी के लिए बना है। बॉम्बे बेगम्स जितना ज़बरदस्त ये टाइटल है, उतना ही मज़ेदार इसका कॉन्सेप्ट। घिसे पिटे रोमांस, एक्शन, कॉमेडी, इन सबको साइड करो। इस शो के साथ सिनेमा में एक नया जॉनरा जुड़ गया है, ज़िंदगी नाम का। सच बोलूं, टीवी पे जो आँखों के सामने दिखता है, फिफ्टी परसेंट ऐसा लगेगा जैसे खुद को मिरर में देख रहे हो। वही सोसाइटी, वही रूल्स, वही फैमिली और वही पुरानी लड़ाई औरत वर्सेस मर्द वाली, कौन किस पे भारी, किसकी इज़्ज़त सबसे ज़्यादा, हाउसवाइफ वर्सेस बिज़नेस वुमेन, आप क्या चुनोगे? पूरी सीरीज़ का एक्स फैक्टर पता है क्या? हम लोग जो दिन रात अपने चेहरे पे मास्क लगा के घूमते हैं ना, पूरी दुनिया के लिए हम कोई और हैं, जबकि खुद के लिए कुछ और। इस चीज को एकदम सटीक तरीके से शोकेस किया गया है। अंदर फीलिंग्स का तूफ़ान उठा हो, लेकिन चेहरे पे सिर्फ़ शांति वाली स्माइल रहती है। इसका लाइव डेमो बॉम्बे बेगम्स में मिलेगा। अब आओ नेगेटिव पार्ट्स पे। फ्रीडम, आजादी, ये सब सुनने में जितना अच्छा लगता है, शो में उसके अपने अलग ही मीनिंग है। हर एपिसोड में पांच दस अडल्ट सीन्स डालकर जबरदस्ती घुसाए गए किसिंग मोमेंट्स दिखाना, ये शो के मेकर्स के लिए फ्रीडम के बराबर है। सुनो, ऐसा कुछ नहीं होता। क्रिएटिविटी के नाम पे नो चूना लगाना। मैच्योर कंटेंट का मतलब ये नहीं है कि आप बोल्ड सीन्स दिखाना शुरू कर दो या फिर अफेयर और चीटिंग को जस्टिफाई करो। गलत है बहुत सिंपल। एक दूसरी चीज ये भी है कि सीन्स के पीछे नरेशन का आइडिया अच्छा था, थर्टीन रीजंस वाई की याद आ गई, लेकिन ये फेक एक्सेंट वाला अपग्रेड जिसने भी डाला है उसकी सैलरी में से पचास रुपए काट लेना ओवर स्मार्टनेस का।
अब आ जाओ एक्टिंग पे। देखो, दिल पे हाथ रखकर बोलती हूँ, मैं पूजा भट्ट की ज़ीरो परसेंट भी फ़ैन नहीं हूँ। लेकिन इस शो को देखने के बाद आप बंदी को पसंद भले ही ना करो, लेकिन नफरत नहीं कर पाओगे। रानी का कैरेक्टर पूरी सीरीज़ की बैकबोन है, अगर ये डूबती तो पूरा शो डूब जाता, लेकिन ना। Pooja madam has done wonders, सच में बंदी की मेहनत दिखाई पड़ती है। बाकी अमृता तो मेरी सीक्रेट गेम से ही फेवरेट है, इनसे ए टू जेड कुछ भी करा लो, ये फाड़ देती हैं। पर सबसे बड़ा सरप्राइज़ है फातिमा, यानी सहाना मैडम, जिनका कैरेक्टर थोड़ा पगला ज़रूर है, लेकिन performance ten on ten. Bollywood की पापा की परियों सावधान, new talent is coming. Show के जो मेल कैरेक्टर्स हैं, जैसे विवेक साहब जो सर बन के कमाल कर चुके हैं, राहुल बोस, दानिश हुसैन, या फिर 404 एरर नॉट फाउंड जैसी अंडररेटेड फ़िल्म के चैंपियन इमादुद्दीन शाह, इन सबको विलन बनाने की कोशिश बहुत हुई, लेकिन एक्टिंग में एक छोटी सी भी गलती नहीं मिलेगी, हंड्रेड परसेंट नेचुरल टैलेंट। हाँ तो भैया कुछ नया देखना है जो रियलिस्टिक हो, साथ में इंटरेस्टिंग भी हो, और बचपन से सिखाए गए सोसाइटी के ज्ञान को चैलेंज करे तो रिमोट उठाओ, नेटफ्लिक्स एंड चिल के रास्ते पे चल पड़ो। लेकिन दिमाग में सिर्फ़ मैं सही हूँ, मेरे अलावा पूरी दुनिया गलत, मेरी सोच सबसे बड़ी है, ये डायलॉग घूम रहा है तो छोड़ दो बेटा, तुमसे ना हो पाएगा। मेरी तरफ़ से बॉम्बे बेगम्स को पांच में से साढ़े तीन स्टार्स, एक स्टार शो की यूनिक और इंटरेस्टिंग स्टोरी लाइन के लिए, एक स्टार रियलिस्टिक तरीके से विमेन प्रॉब्लम्स को शोकेस करने के लिए, एक स्टार परफेक्ट कास्टिंग के लिए जिसमें पूजा भट्ट पता नहीं कैसे लेकिन सबको आउटशाइन करती हैं, और हाफ़ स्टार नोटबुक पे बने कुछ मज़ेदार स्केचेस के थ्रू इंडियन सिस्टम को चैलेंज करने वाले कॉन्सेप्ट के लिए। बात करूँ नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा फालतू में डाले गए unnecessary and unrealistic adult scenes plus overdose of kissing moments के लिए, और हाफ़ स्टार ये नरेशन में फेक एक्सेंट का तड़का लगा के मुँह का स्वाद बिगाड़ने वाले फेल्ड एक्सपेरिमेंट के लिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊँगी, वरना थोड़ा सा इंतज़ार करिए, मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.